नमस्कार मैं SS राठी जैसा कि आप समी जानते हैं मैं नए गानों पर समिक्षा करता हूँ और मेरे पास कई दिनों से लगातार मैसेजिस आ रहे हैं कि एक नया पंजाबी सोंग आया है उस पर भी कुछ बोलिए और आज मैंने वो पंजाबी सोंग यूट्यूब पर खोला संत डॉक्टर MS जी दुवारा ये गाना गाया गया है डिस्करप्शन में देखा तो उसमें लिरिक्स भी उनिके हैं म्यूजिक और उनकी आवाज भी उनिके सब कुछ उनिका है जो है जागो जागो दुनिया दिये लोग को जागो जागो उच्छी समय में 10 मिलियन से भी उपर लोग देव चुके हैं आज उसी पंजाबी सोम की समिक्षा करने जा रहे हैं देखते हैं आकि इस गाने में है क्या सरपंचो ठिकरी पैराला देओ नशदी नो एंटरी करा देओ पिंडा विच्छ ठिकरी पैराला देओ नशदे बपारिया नू पजादेओ जगो देश दे लोग को जगो बोर्ड दे लोग को नशदी तो पुटने जगो देश दे लोग को नशदी तो पुटने जगो जगो देश दे लोग को नशदी तो पुटने जगो जगो देश दे लोग को जगो जगो देश दे लोग को जगो जगो देश दे जवानो जगो जगो देश दे जवानो शर्यम करन आप पार मोद दा राप दलो नादी शता नी सोच दा शर्यम करन आप पार मोद दा राप दलो नादी शता नी सोच दा ठेके आनू तुसी ताले ना दियो जिप्टे रूँ फूख काला बणा दियो जैकोई देश दे लोगो जागो जागो जैकोई जागोई दुनियाँ दे लोगो जागोई जागोई देश जोवानो जागोई जागोई दुनियाँ जवानो चोटे दानी कम बढ़े बढ़े ठेके दारने चुणो जिन्नानू तुसी ओभी भागी दारने चोटे दानी कम बढ़े बढ़े ठेके दारने चुणो जिन्नानू तुसी ओभी भागी दारने दिम्मे दारानू आर जी पादे हो, बंद नशा हो या राता धल्ले ला दे हो, जगो देश दे लोको होनी चाहि दिस कुरबाणी वर्षा, पर होरी करकर नशे दी चर्चा होनी चाहि दिस कुरबाणी वर्षा, पर होरी करकर नशे दी चर्चा मीत कई तेके आनूंटा दे हो, ओधे गुरू पीरा दस रूपला दे हो, जगो देश दे लोको जगो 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 तूनिया दे लोको जागो जागो देश जवानों जागो जागो दुनिया जवानों मिशेडियां दपरीच का रंगे लाज जी पर इस दावी कोई करे ना है दराज जी जागो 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 दुनिया देलो को सरपंचो ठीकरी पैराला देओ, नशे दीनों एंटरी करा देओ, पिंडां विच ठीकरी पैराला देओ, नशे देब पारियानू पजा देओ, जगोए दुनिया देलो को नशे जड़तों पुट्टेणे जगोए देश देलो को नशे जड़तों पुट्टेणे जगोए बड़ देलो को नशे जड़तों पुट्टेणे जागो जागो तेशी दे लोको जबर्दस्त जैसे मैं यह जो गाना सुन रहा था जैसे जैसे सुन रहा था वैसे वैसे मेरे शरीर के जो रोम रोमाना वो रोमान्चीत हो रहे थे बड़ा ही एक ऐसा कोंसेट आज तक किसी भी किसी भी संगीत कार या गाना लेरिक्समैन या किसी के भी मन में नहीं आ रहा था क्या संगीत के माध्यम से हम नसे पर इतना जबर्दस्त प्रहार कर सकते हैं या किसी भी धर्म को मानने वाला अगर वो नसे में है तो वो अपने धर्म का नहीं हो सकता वो मात्र दिखावा है किसी भी धर्म के नसे के लिए नहीं लिखा गया किसी भी सिंगर ने आज तक कभी नसे पर प्रहार करने के लिए नहीं सोचा नहीं गानें के द्वारा हम लोग अंग परदरसन ऐसलील सब्दों का परियोग करना समाज को बुराईयों से जोडने शरापीना वगरा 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 बहुत सी चीजे दिखाते हैं केवल अपने आपको हिट करने के लिए ऐसे पंजाबी सोंग हमारे बीच में चलाए जाएं घर पदिवार में दिखाए जाएं तो मेरा तो यह मानना है कि यह नसा वास्तों में जड़ से उखाडने का काम करेगा तो संत जी ने यहां हम लोगों को पुड़ा संदेश दिया है कि हम लोगों को इस तरी के लिए प्रोगराम करने चाहिए क्या हम अपने आने वाली पीडी को बचाने का कारिया नहीं कर सकते ऐसा करना चाहिए मेरे हिसाब से तो यह बेःद जरूरी है संत जी ने ये जो गाना रिलिज करके इस समाज के ओपर जो प्रोबकार किया है मैं तो कहुँआ सभी जितने भी संगीतकार हैं या इस तरीके की एलबम्स बनाते हैं या म्यूजिक में अपना इंट्रेस्ट रखते हैं ऐसी चीजे लेके आईए ना जो समाज में देखने पर भी अच्छी लगे जबरदस्ट पंजाबी सों को नंबर देना चाऊँगा तो दस में से दस दूगा अदुध वाकिम कल्पना से परे ऐसी ठिंक वास्ता में आज हर एक राइटर की होनी चाहिए आज की इस वीडियो की समीक्सा समाप्त करते हुए मैं ऐसे सराठी यही कहना चाऊँगा आपको वीडियो अच्छी लगी है तो यह चैनल सस्क्राइब कीजिए वीडियो लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए और सेयर कीजिए थेंक्यू धन्यवाद